mission gaganyaan में जो रोबोट Vyommitra भेजा जाएगा उसका क्या काम होगा, ये हाफ ह्यूमनॉइड होता क्या है, Gaganyaan mission के लिए ये रोबोट कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्या है इसकी खूबियां, इन सब पर बात करेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं स्वर्णा और आप देख रहे हैं Uncut. chandrayaan 3 मिशन की सफलता के बाद अब गगनयान को लेकर चर्चा तेज हो गई है। ये भारत का पहला मिशन होगा जिसमें अंतरिक्ष में मानव को भेजा जाएगा। इस मिशन के तीन फेज होंगे जिसमें दो बार मानव रहित उड़ानें भेजी जाएंगी और एक उड़ान में इंसानों को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। इस मिशन में तीन अंतरिक्ष यात्री भेजे जाएंगे। केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने 26 अगस्त को इस मिशन के बारे में कहा कि Gaganyaan mission के ट्रायल में एक महिला रोबोट Vyommitra को भेजा जाएगा। आने वाले अक्टूबर के पहले या दूसरे हफ्ते में इसका ट्रायल किया जा सकता है। केंद्रीय मंत्री ने जिस महिला रोबोट की बात की उसका नाम Vyommitra है, जिसकी बात मैंने शुरुआत में की थी। अब इस रोबोट के बारे में थोड़ा डिटेल में जानते हैं। तो Vyommitra वर्ड जिन दो वर्ड से मिलकर बना है उसका मतलब होता है space and friends. Indian Space Research Organisation ने यह हाफ ह्यूमनॉइड बनाया है जो एक महिला रोबोट का प्रोटोटाइप है। अब आपको ये भी बता देते हैं कि ह्यूमनॉइड्स होते क्या हैं। तो ये एक इंसान की तरह ही दिखने वाले रोबोट्स होते हैं जो इंसानों की तरह चलते हैं, फिरते हैं, बातों का रिस्पॉन्स देते हैं अपने फंक्शन के हिसाब से। ये सवालों का जवाब भी दे सकते हैं, लेकिन इसमें डिसीजन मेकिंग यानी कि किसी भी सिचुएशन में क्या करना चाहिए ये खुद डिसाइड नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एल्गोरिदम डिज़ाइन की हेल्प ली जाती है। अब वापस आते हैं Vyommitra पर। तो अब सवाल ये बनता है कि इस रोबोट की खासियत क्या है। तो इंसानों और रोबोट के बीच कम्युनिकेशन डेवलप हो सके इसलिए इसमें सेंसर, स्पीकर, माइक्रोफोन और एक्यूएटर लगा हुआ है। सेंसर, कैमरा और माइक्रोफोन इस रोबोट को कम्युनिकेट करने और स्पेस के आसपास के वातावरण को समझने में हेल्प करता है। वहीं एक्यूएटर एक तरह का मोटर है जो कि रोबोट को झुकने, हाथ पैर चलाने में मदद करेगा। अब सवाल ये आता है कि Gaganyaan mission के लिए रोबोट कितना इंपॉर्टेंट है। तो Vyommitra अपने मिशन में स्पेस के एनवायरनमेंट और गगनयान के इक्विपमेंट पर नजर रखेगा, साथ ही इससे रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन को वो इंडिया के कंट्रोल रूम में भेजेगा। Vyommitra लोगों से बात कर सकती है और वो एस्ट्रोनॉट को पहचानने, उससे बात करने, उनके सवालों के जवाब देने में भी सक्षम है। इसके साथ ही ये रोबोट एस्ट्रोनॉट की तरह ही पैनल ऑपरेशन, स्विच ऑपरेशन, किसी भी आपदा से रिलेटेड चेतावनी देने में भी सक्षम है। ISRO के mission gaganyaan के लिए ये रोबोट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस मिशन का मेन ऑब्जेक्टिव स्पेस में पहला मानवयान भेजना नहीं बल्कि स्पेस में रिसर्च करना है, जिसमें कि ये रोबोट काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। इंडिया ऐसा पहला देश नहीं है जो कि स्पेस में रोबोट भेज रहा है, इससे पहले भी ऐसा कई बार हो चुका है। जैसे 2013 में जापान ने किरोबो नाम का एक रोबोट स्पेस में भेजा था। फिर 2018 में अमेरिकी कंपनी एयरबस ने साइमन नाम का एक रोबोट भेजा था। उससे पहले नासा ने भी रोबोनॉट 2 भेजा था। फिर 2019 में रूस ने फेडोर नाम का एक रोबोट इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर भेजा था। तो चंद्रयान 3 के बाद अब ISRO गगनयान की तैयारी में जुट गया है। हम सबको उम्मीद है कि ISRO इस मिशन को भी सफलतापूर्वक पूरा करेगा। इस मिशन से रिलेटेड सभी अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप जुड़े रहिए Uncut के साथ। इसके साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें एंड शेयर करें, सब्सक्राइब करें Uncut को।